Hello friends, welcome back to Abhishek terrace garden और मैं हूं अभिषेक। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोलियस प्लांट की केयर की और किस प्रकार आप इसको ग्रो कर सकते हैं। तो देख रहे हैं आप, ये मेरे कोलियस के प्लांट है और कोलियस के प्लांट काफ़ी कलरफुल और काफ़ी दिखने में सुंदर होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने गार्डन में कलरफुल पत्तियों वाले प्लांट लगाना चाहते हैं जो कि काफ़ी दिखने में सुंदर होते हैं, तो अगर आप इन कोलियस के कलरफुल प्लांट को लगाना चाहते हैं तो इसको आप कटिंग से किस प्रकार ग्रो कर सकते हैं और किस प्रकार इसकी केयर कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, बात करें कोलियस प्लांट की, तो कोलियस प्लांट एक काफ़ी कलरफुल प्लांट है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसकी लीव्स कितनी सुंदर होती हैं और काफ़ी कलरफुल होती हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको काफ़ी वैरायटी देखने को मिल जाती है और अगर आप अपने गार्डन को कलरफुल बनाना चाहते हैं तो इसकी कई वैरायटी आती है जो आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं और ये काफ़ी आसानी से लग जाते हैं। मैंने इसकी ये कटिंग अभी 1.5-2 महीने पहले ही लगाई थी और ये देख सकते हैं आप, ये कितना हेल्दी और कितना अच्छा लग रहा है अभी प्लांट मेरा। तो इस प्रकार आप भी अपने घर में, अपने गार्डन में इस प्लांट को कटिंग से लगा सकते हैं और ये इसकी कटिंग काफ़ी आसानी से लग जाती है। आपको एक ऐसी सॉइल बनाना है जिसमें मॉइस्चर बना रहे, तो इसके मॉइस्चर वाली सॉइल काफ़ी पसंद होती है। तो आपको एक मॉइस्चर वाली जो कि मॉइस्चर होल्ड करती हो थोड़ा सा हल्का, उस प्रकार की आपको सॉइल बनानी है। और बात करें इसको रखने की, तो इसको आपको ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पर इसको छन के 1-2 घंटे की अच्छी ब्राइट लाइट मिलती रहे। इसको आपको तेज़ धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर आप इसे तेज़ धूप में रखेंगे तो इसकी पत्तियों का जो कलर है वो आपको इस प्रकार से नहीं मिलेगा। इसकी पत्तियों का जो कलर है वो डाउन हो जाता है और धीरे धीरे पत्तियां जलने लग जाती हैं। तो आपको इसको तेज़ धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है और आपको इसको इंडोर भी नहीं रखना है। आपको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पे इसको हल्की हल्की सनलाइट मिलती रहे। और फ्रेंड्स, बात करें इसको बुशी बनाने के लिए, तो आपको इसको बुशी बनाने के लिए इस प्रकार से इसकी जो नई नई लीव्स निकलती हैं तो यहाँ से आपको इस प्रकार से पिंचिंग करते रहना है। जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ से इसकी जब लीव नई नई लीव्स आती हैं वहाँ से आपको इस प्रकार से इसकी पिंचिंग कर देना है। इस प्रकार से देखिए, यहाँ पर इसमें इस प्रकार से कुछ फ्लावर्स भी आते हैं। इस प्रकार से देखिए आप, यहाँ पे इसकी कुछ फ्लावर स्टिक भी निकलती हैं या अभी अभी फ्लावर आ रहा है।
तो आपको जो इसके फ्लावर्स निकलते हैं उसको भी पिंच करके हटा देना है, क्योंकि अगर इसमें फ्लावर बनेंगे तो वो आपके प्लांट की एनर्जी को खा जाएंगे और आपका प्लांट मर जाएगा धीरे धीरे शौक में जाके, और उसकी पत्तियां बिल्कुल कलर डाउन कर देगा और प्लांट पूरा ख़राब कर देगा। तो आपको जो इसमें इस प्रकार से फ्लावर स्टिक आती है उसको इस प्रकार से पिंच कर देना है और हटा देना है। इस प्रकार से इसको हटा देना है। और बात करें अगर आप इसे बुशी बनाना चाहते हैं तो आप इसकी पिंच ऊपर से जो टॉप है उस प्रकार से इस प्रकार से इसकी टॉप को हटा दीजिए और पिंच कर दीजिए। तो यहाँ से इसमें नई नई ब्रांचें निकल के आती हैं और आपका प्लांट बुशी हो जाता है। और फ्रेंड्स, आप इसमें वाटरिंग का ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप एक दो रोज़ तक वाटरिंग नहीं करेंगे, अगर 2-3 दिन आप वाटरिंग नहीं करते हैं तो आपका जो प्लांट है वो बिल्कुल मुरझा जाएगा, क्योंकि इसको एक मॉइस्चर पसंद होता है इस प्लांट को। तो आप इसमें वाटरिंग समय समय पे ध्यान से करते रहिए 1 से 2 दिन में। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। और अगर आप वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching my video.